भारत में हमें कई बार सड़क किनारे, ऐसी छोटी बच्चियों का स्ट्रीट पर्फॉर्मंस देखने को मिलता है, जो कि जमीन से कई फीड उपर बंधी एक रोप पर बैलेंसिंग बना कर चलती हैं। उन छोटी बच्चियों का जान पर खेल कर किया जाने वाला स्ट्रीट पर्फॉर्मंस देखकर हम में से कई लोग उन्हें कुछ पैसे देते हैं। तब देखकर आप दांतों तले उंगलिया दबाते रह जाओगे। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आप से एक छोटी से गुजारिश है कि प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। आपने कई तरह के पपेट शोस तो देखे ही होंगे, जिनमें परफॉर्मर्स अपने क्लोन पपेट की मदद से अलग-अलग परफॉर्मेंस करते हैं। लेकिन ये आदमी अपने पपेट शो को अलग ही लेविल पर लेकर गया है। इसने अपने आगे और पीछे दो पपेट शोस तरह से लगा कर रखे हैं कि जिस तरह ये आदमी मूव करता है, इसके पपेट भी उसी तरह मूव करते हैं। हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि आदमी इन पपेट्स को इस तरह तयार करता है कि इनकी परफॉर्मेंस को देखकर पहली बार में ये पता लगाना मुश्किल है कि वो तीनों इनसान नहीं बलकि एक व्यक्ति और दो पपेट्स हैं दोस्तों अगर आपने ट्रांसफॉर्मर्स के मुवीज देखी हैं तो आपको ये बात तो जरूर पता होगी कि वो किसी का भी आकार ले लेते हैं लेकिन आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं रियल लाइफ ट्रांसफॉर्मर से जी हाँ दोस्तों, ये औरत किसी ट्रांसफॉर्मर से कम नहीं है स्ट्रीट पर्फॉर्मेंस करने के लिए ये औरत एक नई आईडिया के साथ सामने आई थी ये स्ट्रीट्स पर एक रोबोट की तरह रेडि होकर आती है और कुछ ही सेकंड्स में ये खुद को रोबोट से एक छोटी गाड़ी में बदल लेती है इस ट्रांसफोर सूट को बनाने के लिए इस औरत ने 5 हफते और 800 टॉलर्स के खर्च के साथ बहुत सारी मेहनत भी की है दुनिया भर में म्यूजिक इंडस्री बहुत बड़ी है कुछ लोग सिर्फ एक ढोल से मज़ेदार म्यूजिक बजाते हैं और कुछ लोग किसे भी इंस्ट्रुमेंट्स के बिना सिर्फ अपने मूँ से बीट बॉक्सिंग करके म्यूजिक बनाते हैं वहीं ये आदमी सिर्फ कुछ पाइप्स के टुकणों से बहुत ही कमाल का म्यूजिक बजाता है ये pipes को कुछ इस तरह से मोडता है कि इसके vibration वाले sound से बहुत ही कमाल की beat बनती है आईए इसके music को हम साथ में enjoy करते हैं दोस्तों आज की दुनिया में लगबग हम सभी लोगों को इतने काम होते हैं कि हम हडबड़ी में ही रहते हैं ऐसे में office जाने में late होना और फिर जितना हो सके उतना तेज पहुँचने की कोशिश करना इस बात को भला हम कैसे भूल सकते हैं Life की इसी सच्चाई को हमारे सामने street performance के रूप में बया करता है ये street performer ये आदमी streets पर ऐसे statue की तरह बनकर खड़ा हो जाता है कि इसे देख कर सभी को ऐसा ही लगता है कि इसे कहीं जाने की बहुत चल्दी है ये अपने बालों, कपडों और टाय को भी इस तरह से सेट करता है जैसे कि ये हवा में उड़ रहे हूँ उपर से इसके अजीब facial expressions को भला हम कैसे भूल सकते हैं दोस्तों, क्या आप भी हमेशा हरबड़ी में ही रहते हैं? कमेंड करके जरूर बताईए अगर आपने अलादीन की movies और shows को देखा होगा तो आपको ये बात जरूर पता होगी कि अलादीन के पास एक जादुई कालीन होता है जो की हवा में उड़ता है जैसे वैलन्स नाम के इस street performer ने भी अपने performance के लिए एक ऐसे कालीन को बनाया है जो की हवा में उड़ता है जैसे पूरी तरह से अलादीन की तरह तयार होते हैं और फिर अपने जादूई कालीन पर उड़ते हुए सड़कों पर लोगों का मनरंजन करते हैं इस स्ट्रीट परफॉर्मर को लोग इतना पसंद करते हैं कि कई बार इनके वीडियोज इंटरनेट पर ट्रेडिंग में भी आ जाते हैं ट्रोई जेम्स नाम के इस आदमी का शरीर इतना फ्लेक्सिबल है कि ये खुद को लगबग किसी भी आकार में मोड सकता है और अगर कोई सामान इनसान इनकी तरह अपने शरीर को मोडने जाए तो शायद उसकी हड्डियां ही तूट जाएं इन्होंने अपने इस टैलेंट का परफॉर्मेंस अमेरिकाज को टैलेंट और कई सारे टीवी शोज में भी दिया है ट्रोई जेम्स की इस फ्लेक्सिबल बॉड़ी की वजए से इन्हें बहुत सारी हॉरर मुवीज में भी काम करने का मौका मिला है दोस्तों ज़रा सोचिए कि आप किसी सडक से गुजर रहे हों और अचानक से आपके सामने एक आदमी आ जाता है जिसका शरीर दो टुकडों में कटा हुआ है तो आप क्या करोगे? हम मेंसे कई लोग तो वहां से तुम दबा कर भाग जाएंगे लेकिन अब हम आपको जो दिखाने जा रहे हैं उसे देख कर आपको शायद अपनी आँखों पर भरोसा ना हो ये आदमी दुनिया भर में काफी मशूर जादूगर है जो की सडकों पर कट इन हाफ नाम का अपना मैजिक परफॉर्म करता है साथ ही कई जगों पर कैमरा लगा कर लोगों के रियक्शन्स भी रिकॉर्ड करते हैं इनके इस डरावने परफॉर्मेंस को देख कर कई लोग काफी डर भी जाते हैं तो दोस्तों इन स्ट्रीट परफॉर्मेंस में से आपको किस परफॉर्मेंस सबसे ज़्यादा पसंद आया हमें कमेंट करके जरूर बताइए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करने के साथ ही अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर करें और हमारे चैनल दे टॉप लिस्ट को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें थैंक्स फॉर वाचिंग